11 डाल लो पहले तो 11 डालोगे तो 11 का स्क्वेर 121 प्लस 11 टूसा 22 प्लस 7 डिवाइड़ेड बाइ 11 टूसा 22 प्लस 3 25 हो जाएगा तो यह आपके पास में हो जाएगा हमारे पास में 121, 31, 41, 43, 150 अपॉन 25 तो यह एक्जाक्ली 6 आ गया और इस एपिसोड से मैं आप लोग के लिए अगले कुछ दिन वियाइटी के क्वेशन्स लेने वाला हूँ क्योंकि आपका वियाइटी विलोर इंस्टूट का जो एक्जाम होता है वो सामने और उस एक्जाम में बहुत बढ़िया तरीके से जो ट्रिक्स बगएरा लगती हैं तो देखो है और यहाँ पर मैंने आपके सामने दो क्वेशन्न ले लिया है वियाइटी का यह मैंने उठाया है वियाइटी के 2011 के पेपर में से मैट्स वाले सेक्शन में से यहाँ पर आप देख रहे हो पहला क्वेशन आपको दिया है A, B, C, R, N, H, P आपको बोल रहा है A by B plus C, B by C plus A, C by A plus B इसको कैसे हम लोग solve करेंगे यह final result A, P आएगा, GP आएगा, HP आएगा किस तरी के सामने देखेंगे और यह पीछे दूसरा question हमारे पास में है algebra से related if x square plus 2x plus 7 upon 2x plus 3 is less than 6 x belongs to R then हमारे पास में क्या x की corresponding values हो सकती है तो इन दोनों question को मैं trick से उडाऊंगा और आप लोगों दिखाऊंगा कि कैसे VIT जैसे exam में आप बहुत easily tricks लगा सकते हो और अपने score को boost up कर सकते हो यह जो question है यह थोड़े ठीक level के question है मतलब आप अगर थोड़ा अच्छा पढ़ाई करोगे तब भी आप इस question को solve कर पाऊगे ठीक है क्योंकि यहाँ पर आपको mathematics लग लगा पाते हैं तो हाथ नहीं लगाने से अच्छा है कि आप लोग मेरे tricks को use करके हाथ लगाओ और हाथ लगाके पूरा जो है solve करके number उठाके आओ ठीक है अब समझते हैं कैसे हम लोग आप ट्रिक लगाने वाले पहला question बोल रहा है F A, B, C, R and HP पहले तो यह समझो HP क्या हो कि HP होता क्या है, AP क्या होता है आपको पता ही है जैसे कि आपके पास में 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, differences same है 1, 2, 3 AP में हुआ, right तो HP होता है इसका उल्टा मतलब 1 by 1, 1 by 2, 1 by 3 मतलब कि HP वो series होती है जिसको reverse करने पे AP बन जाए, clear हुआ आपको यह बात, HP क्या होता है, HP वो series ह होता है, जिसको reverse करने पे AP बन जाए, तो 1 by 1, 1 by 2 और 1 by 3 हमारा HP होगा, तो ऐसे question को mathematically solve करने के बजाए, हम जुगारू तरीके से solve करेंगे, हम अपना ABC को 1 by 1, 1 by 2, 1 by 3 ले लेंगे, क्यों, क्योंकि ABC HP में है, आप दुनिया का कोई भी HP series ले लो, वो इस question पे apply होगा, समझ ग क्योंकि यह general question है, हर HP series के लिए valid होता है, तो हमारा A बन गया 1 by A, B बन गया 1 by 2, 1 by 1, 1 by 2 और C बन गया 1 by 3, अब यह जो हमारे बस में कहानी है, A upon B plus C, इसको solve करते हैं, देखो इसको solve करके अपन को क्या मिलेगा, A upon B plus C, मतलब की 1 upon B की value कितनी है, B की value है 1 by 2, और C की value है 1 by 3 कॉमा, ठीक है, फिर B upon C by A, B मतलब 1 by 2, तो 1 by 2 upon C की value 1 by 3, और A की value 1, है न, 1 by 1 और 1 A की है, और यहाँ पर क्या है, C, C मतलब 1 by 3, divided by A plus B, A क्या है 1 by 1 और 1 by 2, मतलब 1 plus 1 by 2, यह हमारे पास में question में जो दियावा है series वो हो गया, अब इसको आप लोग क्या करो, LCM लेके solve करो, तो यह आप LCM लोगे नीचे, तो आपको क्या मिलेगा, 6, ठीक है, तो यह आएगा, आपको उसमें 3 plus 2, और उपर आएगा 1, है न, कुछ इस तरीकी का आजाएगा, यहाँ पर आपका आजाएगा, उपर में 1 by 2, और नीचे में आपका आजाएगा, 3, 4 by 3, और यहाँ पर आ mathematics लगाया, अब इसको क्या करेंगे, उल्टा कर लेंगे, तो यह आजाएगा, 6 by 5, 3 plus 2, नीचे, है न, फिर यह उपर जाएगा, तो यह आएगा, 3 by 8, 4 to the 8, और 3 into 1, 3, और फिर यह भी उपर जाएगा, तो यह आएगा, 2 और 3, 3 is a 9, क्या यह series आपको मिल रहा है, क्या यह series और समझ में आ रहा है, कि यह AP तो नहीं लग रहा है, ठीक है, अगर आपको check करना है, तो आप क्या कर सकते हो, minus करके check कर सकते हो, right, मैं check करूंगा HP को, क्योंकि मेरे को feel आ रहा है, कि यह AP तो नहीं है, क्योंकि यह 6 by 5, जो यह 1.2 something है, फिर यह 3 by 8 है, जो यह 1 से भी छोटा हो गया काफी ज्यादा, और 2 by 9 है, वो और भी ज्यादा चोटा हो गया, मेरे को differences बराबर के नहीं दिख रहे, इन दोनों के बीच में जो gap है, वो ज्यादा लग रहा है, मेरेको, तो मैं क्या करूंगा, पहले HP ट्राइः करूंगा, HP देखूंगा, अगर HP भी नहीं आए, तो GP देखूंगा और GP भी नहीं आया फिर AP देखूंगा और अगर कुछ नहीं आया तो none of these के साथ मैं जाओंगा क्योंकि मेरा feel यह कह रहा है कि यह AP तो नहीं है देखके मेरे को feel आ रहा है क्योंकि यह 1.2 है यह 3 by 8 आप देखलो यह 50% से भी कम है मतलब यह आपका अगर यह 4 होता तो यह 0.5 होता उससे भी कम है और यह उससे भी कम है और जो gap है वो इन दोनों के बीच का gap जादा है इन दोनों के बीच का gap कम है तो मैं पहले HP चेक करूँगा तो HP चेक करने के लिए अगें क्या करना इसको उल्टा करना पड़ेगा आपको तो उल्टा करोगे तो आपका आएगा 5 by 6 आपका आएगा 8 by 3 और आपका आएगा 9 by 2 अब आप इसको माइनस करके देखो क्या ये AP है अब आप minus करके देखो मेरे को feel आ रहा है कि शायद अब यहाँ पर हमारे पास में जो है gap जो है वो बराबर बराबर का gap हमारे पास में आया है क्योंकि आप देखो यहाँ पर यह 9 by 2 4.5 हो जाएगा है ना यह 8 by 3 2 point something हो जाएगा और यह 5 by 6 जो है यह 1 से थोड़ा सा कम है gap मेरे को अब बराबर का दिख रहा है 2 2 के आसपस का gap मेरे को दिख रहा है यह 2 point something यह 4 point something और यह 1 के आसपस मलब 1 से थोड़ा सा कम है ठीक है अब मेरे को ऐसा feel हो रहा है कि 11 जो है यह बराबर का लेकिन हम लोग चेक कर लेंगे तो हम लोग माइनस करेंगे 8 by 3 और 5 by 6 को माइनस करो 8 by 3 माइनस 5 by 6 देखो यह कितना आता है LCM नीचे आया 6 यह आया उपर 16 माइनस 5 यह आएगा हमारे पास में 11 by 6 यह आ रहा है 11 by 6 माइनस करने पे 8 by 3 और 5 by 6 को माइनस करने पे आ रहा है 11 by 6 अब 9 by 2 और 8 by 3 को माइनस करके देखो है ना 9 by 2 9 by 2 को माइनस करके देखो आप किसके साथ 8 by 3 के साथ में ठीक है तो यहाँ पर आपके LCM आएगा 6, 93027-82016, तो ये भी हमारे पास में आएगा 11,6, इसका मतलब कि जो difference आ रहा है, 8 by 3 और 5 by 6 के बीच में, वही same difference आ रहा है, 9 by 2 और 8 by 3 के बीच में, इसका मतलब ये जो series है, ये AP है, तो इसका मतलब ये जो ulti series पहले बनी थी, वो HP थी, इसका मतलब हमा हमारा final answer क्या आएगा, HP का आएगा, तो हम क्या करेंगे, final answer, HP को tick करके अगले question में, चले जाएगे, मतलब आप इस question को छोड़ने वाले थे, जुगार लगा लिया, आपने, आपने HP series को let कर लिया, और easily आपका question जो है, वो solve हो गया, अब अगला question देखते है, अगला question क्या क 11 से या छोटा होगा, ये सारी चीज़ा आपको दे रखा है, सबसे पहले तो न, आप देखो 11 बार बर आ रहा है, माइनस बार बर आ रहा है, तो इन सारे points पर चेक कर लो, 11 डाल लो पहले तो, 11 डालोगे तो 11 का square, 121 प्लस 11 टूसा 22, प्लस 7, डिवाइड़ बाइड़ हमारे पास में 121, 31, 41, 43, 150 upon 25, तो ये exactly 6 आ गया, है ना, 11 डालने पर 6 आ रहा है, मतलब 11 कहीं ना कहीं answer में रहेगा, कहीं ना कहीं 11 answer में रहेगा, तो 11 से थोड़ा सा छोटा डाल के देखो, पहले 10 डाल के देखो एक बर, है ना, तो 10 डालोगे तो 100 आएगा 10 का square, है ना, प हां, ये 6 से बड़ा या 6 से चोटा है, तो 23 इंटू 6 अगर आप करोगे, तो 6, 3, 18, 6, 2, 12, 13, 13, 138 आएगा, तो ये 127 है, ये हमारे पास में 6 से चोटा है, इसका मतलब 10 जो है, वो इसको satisfy कर रहा है, इसका मतलब answer greater than 11 नहीं आएगा, तो 2 option आपने eliminate कर दिये, 10 इसको satisfy कर रहा है, 6 से चोटा हा रहा है, 10 डालने पर, तो यहां पर तो X greater than 11 दिया है, X greater than 11 दिया है, तो ये दोनों हमारे eliminate हो गए, राइट, अब बचा देखो, last option ही आएगा, क्योंकि 11 कहीना कहीं involved तो हो ही रहा है, है ना, क्योंकि 11 पर exactly 6 आ रहा है, तो आप last option को यहां पर tick कर दोगे, बहुत असानी से, ठीक है, अब अगर आपको verify करना है, तो आप verify कर लो, minus 1 put करके देख लो, minus 1 put करोगे, तो minus 1 का square 1 आएगा, फिर यह minus 2 आएगा, plus 7 आएगा, divided by minus 1 into 2, minus 2 plus 3, 1 आजाएगा, तो यह आपके पास में आजाएगा 6, तो आप देखो, minus 1 पे भी 6 आ रहा है, और 11 भी 6 आ रहा है, अब आपको थोड़ा doubt हो सकता है, यार इसका doubt हो सकता है, minus 3 by 2 का, तो आप ऐसा करो, minus 3 by 2 मतलब minus 1.5 होता है, अब minus 1.5 डालना तो बड़ा मुश्किल का काम है, आपको calculation थोड़ा lengthy हो जाएगा, तो आप ऐसा करो, यहाँ पर आपको दिया है, less than minus 3 by 2, तो minus 3 by 2 आएगा, minus 4, उसके बाद में आपका यह आएगा 7, और divide करोगे, आप minus 4 plus 3 minus 1 के साथ में, है न, minus 4 plus 3 minus 1 के साथ में आपको यह होगा, right, तो यह आपका क्या आ रहा है, यह तो cut गया है, तो यहाँ आपका minus 7, minus 7, क्या minus 7 छोटा है 6 से, यह 7 और minus 1 है, तो minus 7 आया, minus 7 6 से चोट ही है ना 6 से 6 से छोटा ही है तो आप minus 2 डाल रहे हो तो satisfy कर रहा है मतलब यह वाला condition भी कई ना के satisfy हो रहा है अगर मन में doubt है तो एक दो और value डाल के देख लो है ना एक बार 0 डाल के देख लो 0 में क्या आ रहा है 0 डालो होगे तो 7 by 3 आएगा satisfy कर रहा है less than 6 आ रहा है है ना 2 point something आ रहा है 0 डालने पर इसका मतलब यह range भी सही है minus 1 से 11 के बीच में भी satisfy कर रहा है और less than minus 3 by 2 में हमने minus 2 डाल के देख वो भी satisfy कर रहा है मन में अगर doubt हो एक दो और value डालो ताकि और confirmation आपको हो जाए और यही answer हमारा correct हो जाएगा इस तरीकी से अगर आप solve करोगे तो actual तरीके से आपको आता होगा तो आप कर लोगे लेकिन नहीं आता होगा तो आप छोड़ोगे अब question छोड़ना कोई sense थोड़ी बनता है अगर आप trick लगा सकते तो trick लगा के solve करो ना उसको right अभी 10 minute के अंदर में मैंने दो question आपको solve करके दिखाया और मैं यह आपर explain कर रहा हूँ आपको exam में किसी को explain नहीं करना आपको exam में बोलना नहीं है आपको खुद से solve करना है जब मैंने ये question पहली बार देखा सच बता रहो within a minute मेरे से in-ต equilibrium से issue हो गए थे थी है समझ में आ गया था कैसे-कशे करना आपकी calculation एक minute का होता है और यहां पर भी समझ में आगया था कैसे करना है calculation जो है एक minute का हलता है clear है बाकी तो बस यहीं बात है तो I hope黑buat पसंद लेग आपंस कुछ ची खाया होगा कुछ समझा होगा IN ट्रिक्स को फॉलो करोगे आप लोग एक्जाम में यह मैं उमीद करता हूँ इस वीडियो को लाइक करना मत बूलना और शेयर करना मत बूलना है बागी सारे फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी इस प्लाट्फरम का मज़ा उटा सेके बागी तो बहुत बहुत धन्वास तो को द देखने के लिए बने रही है यार